हम चर्चा कर रहे हैं इस गृत कुमारी के संदर्म में कितना यहां गुणकारी है कमर के दर्द के लिए हमारे पास ऐसे बहुत सारे लोग आते हैं कमर में दर्द की उचे से जो अपने कमर को हिला नहीं पाते हैं पाते हैं कई बार तो जुनको सल्फिक है डिस्क की प्रौलम है उसमें भी हा लाब करता है तो जिनको कमर में दर्द है शैटिका की प्रौलम है उनकी लिए है यह है यदि आप जैसे कि हम चर्चा कर रहे हैं कि गृत कुमारी के आप लड़ु बना और के खा सकते हैं हल्वा ब कुदा मिला करके उस आटे की रोटी बना करके आप सेवन करें तो आप देखेंगे इससे जो कमर की पीड़ा है कमर का जो दर्द है वह भी ठीक हो जाएगा बहुत ही है लापकारी है कमर के दर्द के लिए और हम आपी चर्चा कर रहे थे बच्चों के रोग के संद्रम में जि जो रात को छोटे बच्चे बिष्टर में पेसाब कर देते हैं आप इसमें इस गृत कुमारी में आप तील को थोड़ा भून लें भूने हुए काले तील में थोड़े गृत कुमारी मिला करके और उसके उसका लड्डू बना ले आप गृत कुमारी काला तेल और गुड त करके आप छोटे बच्चों को खिलाते हैं इससे बंद हो जाएगा रात को जो बच्चे बिश्टरे में शूशू कर देते हैं बहुत ही लापकारी है तूरंत प्रभावशाली है लीवर के लिए भी गुणकारी है उससे उनका पेट भी ठीक होगा डाजिसन सस्तम भी ठीक बुजूर्ग जिनको दर्द है उसके लिए बहुत ही लापकारी है जिनका प्रोस्टेट ग्लेंड बढ़ा हुआ है बढ़े हुए प्रोस्टेट ग्लेंड के लिए भी आप सुन लें काला तील लें काले तील को भुन लें और उसमें आप गुड मिला करके और गृतकुमार हैं दोनों में ही आपको भरपूर लाब मिलेगा इसके अतीरी तक जिनके शरी में बहुत खुजली होती हैं कई बार ऐसे लोग आते हैं हमारे पास जो खुजली की जासे बहुत परेशान रहते हैं नहाने से पहले आप गृत कुमारी के रस में थोड़ा सा उसमें तो सित्पित के लिए यह बहुत ही लाबकारी है आप उसमें इसको मिला करके अच्छी तरह से मिला करके इसका आप लेप कर ही है एक और शदी यह चर्म रोग से लेकर के इसकिन की प्रावलम से लेकर के अर्थराइटिस से लेकर के लीवर से लेकर के आपके सभी तरह कि इस तरह की समस्याओं को दूर करने में यह सक्षम है